चलिए एक बार दोहरा लेते हैं, हमने इस अध्याय में क्या क्या पढ़ा। हमने जीवों के प्रकार देखे, सजीव और निर्जीव। हमने पोषण के प्रकार देखे, स्वपोषी, परपोषी, परजीवी। हमने अमीबा में पोषण देखा, जो कुछ इस प्रकार था। हमने पौधों में पोषण देखा, जो कुछ इस प्रकार था। हमने मानवों में पोषण देखा, जो कुछ इस प्रकार था। हमने मानवों में श्वसन के बारे में पढ़ा, जो कुछ इस प्रकार था। हमने पौधों में परिवहन के बारे में भी चर्चा की, जो कुछ इस प्रकार थी। फिर हमने मानव में परिसंचरण कैसे होता वह भी पढ़ा, जो कुछ इस प्रकार था। फिर मानव में उत्सर्जन कैसे होता है उसके बारे में बात की, जो कुछ इस प्रकार है। धन्यवाद।